हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है और आज के इस वीडियो में आपको सोल्यूशन देने वाला हूँ। कल जो मैंने आपको सिक्स क्वेश्चन कराया था वो पूरा सिक्स क्वेश्चन का मैं आपको पूरा सोल्यूशन देने वाला हूँ। अगर आप लोगों ने सॉल्व कर लिया था तो काफ़ी अच्छी बात है, अगर आप नहीं कर पाए थे किसी क्वेश्चन को तो आप इस वीडियो को देख के समझ सकते हैं कि कौन सा क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका देखिए फर्स्ट क्वेश्चन था आपका, ठीक है, नौ हज़ार का दस परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात करें, है ना। तो बोल रहा है, और देखिए यहाँ पे आपको सब कुछ दिया ही हुआ है, इस क्वेश्चन में आपको कुछ करना ही नहीं है। आपको यहाँ पे देखिए मूलधन दिया हुआ है, यहाँ पे आपको रेट यानी दर दिया हुआ है, टाइम यानी यहाँ पे आपको समय दिया हुआ है तीन वर्ष का। तो आपको सीधा ऐसा is equal to P R T upon में हंड्रेड का जो फॉर्मूला था वो अप्लाई कर देना है। तो पी आपका हो गया मूलधन, P into R into T upon में हंड्रेड, तो ये दो जीरो से दो जीरो कट गया। इस सबको अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको आएगा सत्ताईस सौ, ठीक है, सिंपल है। कैसे हुआ तो देखिए यहाँ पे तीन को दस से मल्टीप्लाई करेंगे तीस, तो मान के चलिए तीस नहीं है ये तीन है, और यहाँ नब्बे नहीं नौ है, तो नौ तीन सत्ताईस, और एक जीरो यहाँ और एक जीरो यहाँ, तो दो जीरो, तो सत्ताईस पे दो जीरो यानी सत्ताईस सौ। क्लियर है, आगे बढ़े। चलिए ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था, बेसिक था। आगे देखिए पाँच सौ रुपये पर दो वर्ष का साधारण ब्याज दो परसेंट दो परसेंट वार्षिक दर से क्या होगा। ये वही क्वेश्चन है जैसे ऊपर वाला हुआ है वैसे ही ये भी सॉल्व होगा। आपको पी यहाँ पे पाँच सौ रुपये दिया है, वर्ष आपका दो है और आपका रेट यहाँ पे टू है, परसेंट है, है ना, टू परसेंट है। तो क्या करेंगे, पाँच सौ गुने दो गुने दो अपॉन में हंड्रेड, ये दो जीरो से दो जीरो कर दिया, पाँच दूनी दस, दस दूना बीस, तो कितना हो गया इसका ब्याज बीस रुपया। अगर इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट कर देता क्वेश्चन में तो आपसे पूछ लेता कि मिश्र धन भी बताइए, तब आप क्या करते। तो देखिए आपको यहाँ पे ब्याज मिल गया है, मिश्र धन क्या होता है, मूलधन प्लस ब्याज। तो पाँच सौ रुपये यहाँ था और बीस रुपये आपका ब्याज था, तो पाँच सौ बीस रुपया इसका आंसर होता। ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़े। चलिए दो क्वेश्चन नंबर दो भी आपका हो गया। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री आपका क्या रहा है, तो आपका थर्ड नंबर क्वेश्चन है। यहाँ पे ये क्वेश्चन नंबर नहीं दिखेगा, पचास नंबर, यहाँ पे पचास नंबर ये सीरियल के अकॉर्डिंग है जो स्टार्टिंग से मैंने अभी तक आपको वीडियो में कराया वो, लेकिन कल जो मैंने आपको क्वेश्चन दिया था उसके अकॉर्डिंग ये थर्ड नंबर है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका कि छः हज़ार रुपया पर छः परसेंट वार्षिक दर से आठ माह का साधारण ब्याज तथा मिश्र धन ज्ञात करें। मतलब आपको साधारण ब्याज भी निकालना है और मिश्र धन भी निकालना है, यानी ए यानी अमाउंट और एस आई यानी Simple Interest, दोनों आपको फाइंड आउट करना है, पता लगाना है। ठीक है, तो देखिए आपको यहाँ पे रुपया में दिया हुआ है, यानी ये आपका क्या मूलधन है, छः हज़ार आपका मूलधन दिया हुआ है, यानी पी इज इक्वल टू दिया हुआ है, और आर यहाँ पे आपको छः परसेंट दिया हुआ है, और टाइम यहाँ पे कितना दिया हुआ है, आठ माह, है ना, आठ माह मतलब होता है महीना, ठीक है, आठ महीना। तो मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जो भी Simple Interest होता है यानी साधारण ब्याज होता है वो हमेशा एक साल, दो साल, तीन साल ऐसे कैलकुलेट होता है। तो यहाँ पे ये महीने में दिया हुआ है, अगर कोई बच्चा इसको आठ मान के ही सॉल्व कर देता है यानी पी आर टी अपॉन में हंड्रेड, तो कभी भी उसका आंसर मैच नहीं करने वाला है। तो इस बात का आप ध्यान में रखेंगे। एग्जाम में कंफ्यूजन के लिए आपको महीना में भी दे सकता है, तो आप ध्यान में रखें इस बात का कि पहले आप इसको वर्ष में चेंज कर लें। क्यों? क्योंकि यहाँ पे भी क्लियर दिया हुआ है कि वार्षिक दर से है ना, यहाँ पे भी वार्षिक दर से दिया हुआ है, ये रेट जो है वो वार्षिक है। और ये आपको पता भी होगा कि जो साधारण ब्याज हम लोग जो निकालते हैं वो एक साल का, दो साल का, तीन साल का ऐसे निकालते हैं, है ना। तो इसको हम लोगों को वर्ष में चेंज करना होगा। तो क्या करेंगे, एक, एक साल में कितना महीना होता है, बारह, तो बारह से इसको डिवाइड कर देंगे तो आठ बटा बारह, सिंपल है। तो अब लगा दीजिए पी आर टी अपॉन में हंड्रेड, तो क्या हो जाएगा P into R into T upon में हंड्रेड। तो यहाँ से देखिए क्या हो गया, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गया, ये छः दूना बारह और दो चौका आठ, ठीक है, क्लियर है, छः चौक चौबीस, ये जीरो भी भूल जाइए तो छः चौक चौबीस और एक जीरो आ गया लास्ट का, है ना। तो कितना ऐसा ही हो गया आपका दो सौ चालीस। अब आपको क्या निकालना, मिश्र धन यानी अमाउंट निकालना है। तो अमाउंट निकालने का फॉर्मूला होता है यानी मिश्र धन इज इक्वल टू होता है मूलधन प्लस ब्याज, यानी पी प्लस एस आई, यानी प्रिंसिपल प्लस Simple Interest, है ना। तो पी आपका कितना छः हज़ार और आपका Simple Interest निकला दो सौ चालीस रुपया, तो दोनों को जोड़ देंगे यानी छः हज़ार दो सौ चालीस रुपया इसका मिश्र धन होगा। तो आई होप कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया। ये क्वेश्चन काफ़ी आसान था, बेसिक लेवल का क्वेश्चन था। आगे देखिए, बस यहाँ पे गलती कहाँ पे होगा कि यहाँ पे आप आठ है ना डायरेक्ट लेके चले जाएंगे तो वहाँ पे रॉन्ग आंसर आ जाएगा आपका। इस बात का आप ध्यान में रखेंगे कि पहले इसको आप ईयर में चेंज कर लें यानी वर्ष में चेंज कर लें, क्योंकि वो महीने में दिया हुआ है। आगे बढ़िए, फोर नंबर क्वेश्चन है आपका, पच्चीस सौ रुपया का पाँच परसेंट वार्षिक दर से दो सौ उन्नीस दिन का साधारण ब्याज क्या होगा। फिर देखिए वही यहाँ पे मिस्टेक करके दिया हुआ है, यहाँ पे अब आपको दिन दे दिया है। अब देखिए वहां पे महीना था, यहाँ पे दिन। अगर कोई दिन ही लेके चला जाएगा क्वेश्चन में, यानी पी आर टी में ये यही वैल्यू लेके चला जाएगा दो सौ उन्नीस वाला, तो वो रॉन्ग हो जाएगा, उसका आंसर कभी भी मैच नहीं करेगा, क्योंकि हम लोग वर्ष का निकालते हैं, एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष ऐसे निकालते हैं, है ना। तो आपको पी कितना दिया हुआ है पच्चीस सौ, जो जो दिया पहले लिख ले, और आपको दिया हुआ है पाँच, पा-, फाइव परसेंट, और आपका टाइम कितना दिया हुआ है दो सौ उन्नीस दिन, है ना। तो पहले बताइए मुझे कि एक साल कितने दिन का होता है, तो तीन सौ पैंसठ, है ना। तो इसको क्या करेंगे, दो सौ उन्नीस को तीन सौ पैंसठ से डिवाइड कर देंगे, तो ये वर्ष में वर्ष में चेंज हो जाएगा, है ना, तो इतना वर्ष हो जाएगा, क्लियर है। अब एस आई का फॉर्मूला यूज करिए, पी आर टी अपॉन में हंड्रेड, तो P into R into T दो सौ उन्नीस बट्टा तीन सौ पैंसठ अपॉन में हंड्रेड। अब क्या करिए, ये दो जीरो से ये दो जीरो काट दीजिए और पाँच से तीन सौ पैंसठ को काटिए तो कितना हो जाएगा सेवेंटी थ्री, और ये सेवेंटी थ्री से ये दो सौ उन्नीस तीन बार में कट जाएगा, आप काट के देख सकते हैं तीन बार में कट जाएगा, तो पच्चीस तिया पचहत्तर, तो इसका Simple Interest कितना हो जाएगा पचहत्तर। तो I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा फोर नंबर क्वेश्चन भी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन पे। ठीक है, फाइव नंबर क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है, आपसे बस टाइम पूछा है। इस टाइप का क्वेश्चन मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में भी कराया हुआ था, बहुत आसान क्वेश्चन है ये। क्या करना आपको, देखिए पूछा गया है कि कितने वर्षों में बारह परसेंट वार्षिक ब्याज दर से तीन हजार रुपये का साधारण ब्याज एक हजार अस्सी रुपया हो जाएगा। यानी आपको पूछ रहा है कि कितने मतलब कितना टाइम लगेगा, कितना वर्ष लगेगा बारह परसेंट के रेट से तीन हजार रुपया का ब्याज एक हजार अस्सी रुपया बनने में। तो देखिए आपको यहाँ पे दिया क्या, गिवन क्या है, आपको P दिया हुआ है तीन हजार, यानी मूलधन आपको तीन हजार दिया है, और बारह परसेंट यानी रेट है आपका, यानी R is equal to twelve percent है, और आपको ब्याज कितना दिया हुआ है एक हजार अस्सी बोला ना हो जाएगा, तो एक हजार अस्सी आपका ब्याज हो जाएगा। आपको निकालना क्या टी, तो यही फॉर्मूला यूज करेंगे, S I is equal to P R T upon में हंड्रेड। सिंपल, एस आई के जगह पे हम लोग वैल्यू डाल देंगे, कितना हो जाएगा एक हजार अस्सी, पी के जगह पे तीन हजार, आर के जगह पे बारह परसेंट, और टाइम हम लोगों को फाइंड आउट ही करना है, पता ही लगाना है, तो टी गुने टी ही लिख देंगे, या फिर आप इसको अगर कुछ मानना चाहते हैं एक्स वाई जेड तो आप इसको कुछ मान सकते हैं, अपॉन में हंड्रेड। ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गया, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे क्या हुआ, ये तीस, ये बारह और ये टी मल्टीप्लाई होके इस साइड आ गया है ना, और ये एक हज़ार अस्सी इस साइड आ गया, तो फिर इधर ये बी, ये तीस और बारह मल्टीप्लाई में था तो इस साइड मैंने ले आया तो डिवाइड में आ गया, तो एक स्टेप यहाँ पे मैंने स्किप कर दिया है। I hope कि आप लोगों को अच्छे समझ समझ में आ रहा होगा, ये स्टेप नहीं भी करता तो अच्छे से आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। ये यहाँ पे डॉट आ गया, ये नहीं समझिएगा पॉइंट है, ठीक है। अब क्या किया, यहाँ पे जीरो से जीरो काट दिया, ये तीन से छत्तीस बार में कट गया और बारह तीन छत्तीस, यानी तीन वर्ष इसका राइट आंसर होगा, है ना। कितना सिंपल क्वेश्चन था, बस सबसे टाइम पूछ दिया हुआ था। ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकता है, इस बात का आप ध्यान में रखिए। जैसे इसमें देखिए, इसमें एक टाइप का क्वेश्चन और ऐड हो सकता था क्या, तो देखिए आपको दे देता यहाँ पे टाइम आपको दे देता तीन साल में, तीन साल में कितने परसेंट वार्षिक दर से तीन हजार रुपया का साधारण ब्याज एक हजार अस्सी हो जाएगा। कितना सिंपल है। अब आपसे रेट पूछ दिया है कि कितना रेट होगा, यहाँ पे अब आपको रेट फाइंड करना होगा। आपको एस आई दे देगा, पी देगा, पी आपको दिया ही हुआ है, और टी आपको दे देगा तीन वर्ष और अपॉन में हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा, आप निकालेंगे वैल्यू तो बारह परसेंट आएगा। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग ऐसे प्रैक्टिस करें, एक क्वेश्चन को ही आप अपने दिमाग से तोड़ मरोड़ के उसका दूसरा तीसरा चौथा क्वेश्चन बना के देखें। अगर आप ऐसा करना सीख गए ना तो एग्जाम में आपको कैसा भी क्वेश्चन आ जाएगा, कितना भी ट्विस्ट किया जाएगा क्वेश्चन को, आप तह तक जा करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं।
तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जब भी आप कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो ये ये देखिए कि इस क्वेश्चन को और क्या ट्रिकी किया जा सकता है, उसमें और क्या गायब कर सकते हैं और क्या इसमें निकाला जा सकता है। तो इससे क्या होगा, आपका जो थिंकिंग लेवल है वो भी इंक्रीज करेगा, इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, है ना। आपका यहाँ पे स्किल डेवलप होगा जो है टीचिंग स्किल, मतलब किसी को अगर आपको टीच करना होगा, आप किसी को पढ़ाना चाहते हैं तो आप आसानी से पढ़ा पाएंगे, बहुत सारा फायदा होगा इसका। आप एक बार यूज़ करके देखिएगा, है ना। आपका ब्रेन बहुत ज़्यादा पावरफुल बनेगा, आप डेवलप करते जाएंगे और आप बहुत डीप में किसी चीज़ को समझ पाएंगे, है ना। तो इस बात का आप ध्यान में रखिए, ऐसे करके देखिए आप, आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। और आप लोगों ने मुझे Instagram पे अभी तक फॉलो नहीं किया तो आप प्लीज़ मुझे Instagram पे फॉलो कर लें, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पे मुझसे चैट कर सकते हैं, आपको मुझसे जो भी बात करना है वहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपसे बात करूँगा, ठीक है। और आप मेरे चैनल पर नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो देखिए लास्ट क्वेश्चन आपका सिक्स नंबर क्वेश्चन, यदि कोई राशि पाँच परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से छः वर्षों में छब्बीस सौ रुपया हो जाती है तो राशि ज्ञात करें। ये अब तक का सबसे अच्छा क्वेश्चन है। इसको अगर मैं फाइव स्टार दे दूं तो कोई गलत वाली बात नहीं होगी, बिल्कुल ये डिजर्व करता है, फाइव स्टार क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन को हमको नहीं लगता है कि ज़्यादा बच्चे सॉल्व कर पाएंगे। इस क्वेश्चन में कुछ डेटा है ना, आप कुछ उल्टा डेटा समझ लेंगे। देखिए क्या बोला है, यदि कोई राशि पाँच परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से छः वर्षों में छब्बीस सौ रुपये हो जाती है तो राशि ज्ञात करें। आपको यहाँ पे मूलधन ही नहीं दिया है, आपको क्या दिया है, रेट दे दिया है, टाइम दे दिया है और आपको अमाउंट दे दिया है, है ना। तो ऐसा तो कोई फॉर्मूला नहीं है, देखिए ऐसा ही का ऐसा कोई भी फॉर्मूला नहीं है जिसमें अमाउंट आता है, ऐसा कोई फॉर्मूला है इसमें कि अमाउंट भी आता है इसमें, नहीं ना। तो इसीलिए ये थोड़ा सा हार्ड हो जाता है ये क्वेश्चन। तो देखिए इसको कैसे करना है, तो देखिए आपको ए दिया है छब्बीस सौ रुपया और आपको रेट दिया हुआ है फाइव परसेंट और टाइम आपका छः वर्ष दिया हुआ है, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले परसेंट ब्याज निकालेंगे। परसेंट ब्याज निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, आर इंटू टी, यानी फाइव इंटू सिक्स, तो कितना हो जाएगा थर्टी परसेंट, मतलब ब्याज का थर्टी परसेंट है। मतलब ये जो छब्बीस सौ रुपया है इसमें ब्याज भी एडेड होगा, प्रिंसिपल प्लस एस आई होता है ना, अमाउंट का फॉर्मूला क्या होता है, पी प्लस एस आई। तो प्रिंसिपल और एस आई दोनों का मिक्सर होता है, यानी ये ब्याज भी इसे मिला होगा और जो मूलधन होगा वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगा, तो मूलधन प्लस एस आई होता है अमाउंट। तो मूलधन आपका हंड्रेड परसेंट है और एस आई आपका थर्टी परसेंट है, तो टोटल कितना हो गया एक सौ तीस परसेंट, है ना। तो क्या करेंगे, एक सौ छब्बीस का एक सौ छब्बीस को तीस परसेंट से डिवाइड कर देंगे, एक सौ तीस से डिवाइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, छब्बीस सौ और इन अपॉन में एक सौ तीस गुने एक सौ, ठीक है, परसेंट का साइन हटाने के लिए एक सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना। तो अब देखिए क्या हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, तेरह दूना छब्बीस, यहाँ पे बीस आ गया इंटू हंड्रेड, यानी दो हज़ार इसका राइट आंसर होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार लाइक कर दे। आप लाइक में बेकार में कंजूसी कर रहे हैं, कुछ नहीं चाहता लाइक करना, प्लीज़ लाइक कर दे, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा ऐसे और वीडियोज़ बनाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।